नवस्कार दोस्तों किसी को धोका देना एक करज जो आपको एक दिन किसी दूसरे के हातों से खाकर चुकाना पड़ेगा नवस्कार दोस्तों राधिरादी स्वागत आप सभी का अपने यूटूब चैनल गीते के रासी पल में आज हम बात करने जा रहे हैं सिंगरासी वालों की सिंगरासी वालों को 28 माई दिन सनवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किनकिन्चियों से साब्दार रहना हुगा और सिंग रासी वालों को आने वाले समय में वे कौन-कौन से कुसकबरी मिल ले वाली हैं तो दोस्तो आई इन शुड़े में आपको बताएंगे सिंग रासी वालों को पारिक वरजीवन कैसा रहेगा उनका बेन इस प्यापर कैसा चलेगा उनका प्रेम सम्माद कैसा रहेगा, और साथनी सात उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो, आज 197 आए के स्वाब रास पर बताएंगे, अगर दोस्तो आपकी भी सिंग रासी है, तो इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सस्काजरू करें और साथी साथ बेल आकर ओल पर दबाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकर सा मिल सके दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचान की 28 माई 2022 दिन सनवार आज की तितिय तिरियो दसी आज का नचत्र वन्नी नचत्र पचे चला किसन पचे आज सुर्व उद्य होगा सुबह 5 बच के 24 मिनट पर और सुर्व अस्त होगा साम 7 बच के 12 मिनट पर दोस्तो आज का सुब समय है सुबह 11 बच के 50 मिनट से दुबह 12 बच के 45 मिनट तक रहेगा अगर दोस्तो आज आज आपको सुब करना चाते हैं तो आप इसी समय करें आपके लिए सुब रहेगा साती आपको बताएं आज का असुब समय है सुबह 5 बच के 24 मिनट से सुबह 7 वज़ के पंदर मिन तक रहेगा दोस्तो आज आपका लखी लंबर एक पूर और सुब रंगे गुलावी और सपेद तो दोस्तो अब बात करते हैं आज के रासिपल के बारे में आज का दिन कैसा रहेगा आज की जानते हैं तो दोस्तो अपने सरीर की थकान मिटाने और उर्जय इसतर को बढ़ाने के लिए आपको पूरे आराम के जरूरत है नहीं तो सरीर और थकावट आपके मन में निरासा बादेता को जन्म दे सकती है आज आपको बेवज़े पैसा खर्च करने से खुद को रोकना चाहिए नहीं तो जरूरत के समय आपके पास पैसे की कमी हो सकती है दोस्त और पारवार मित्र आपका उस्सा बढ़ाएंगे आपके प्रिये की खराब तवियत के चलते रोमेंस को दन किनात होना पड़ सकता है आपके पास आज अपने चमताओ को दिखाने के मौके होंगे आज आप सब कामा को छोड़कर उन कामा को कनना पसंद करेंगे जने आप बचपन के दुनों में कनना पसंद करते थे आपके मन में जल्दी पैसे कमाने की तिपर इच्चा पैसा होगी कोशिस करें कि कोई आपकी बातों या काम से असाथ ना हो और पारगार जरूतों को समझें आपको पहली नजर में किसी से प्यार हो सकता है दफ्तर में इस्निया का माहुल बना रहेगा आपको अपने दारे से बार में करकर ऐसे लोगों से मिलने जुलने की जरूरत है जो अपनी उची जगवाँ पर हो बैवाईग सुक के द्रश्टी कौण से आज आपको कुछ अनोका उपार मिल सकता है साथे साथ आपको बताएं आज आपको मेहनत करने के जरूरत होगी बहुत दिक कार सपल होंगे बेवसाय में लाब मिलेगा नई अफसर भी मिलेंगे काम से भी लाब होगा और आपकी मेहनत भी उसमें अपना योगतान दे रही है दूर इस्तान से जुड़ी कोई संभावना भी आपको बड़ा लग देने में सच्चम है साथ में अगर नए कामों की प्लैने आप करके आप चलेंगे तो आपका दिन और भी अच्चा रहेगा कारशित में आप इस समय उन्नती पाएंगे अच्चा पैसा कमा पाएंगे घर परवार का महौल बहुत अच्चा रहेगा दोस्तों से मदद मिलेगी राज नीती से जुड़े लोगों का आपको सहयोग मिलेगा पेड़े समद प्रिकांड होंगे किन्तु सामाजित मर्यादा का आप द्यार रखें तो आपके लिए अच्चा होगा सातीजार दोस्तों आपको बताएं आज दिन हसी कुछी बीतेगा आपके पास कई अवसर होंगे और बरिष्टों का सहयोग आपकी बित्ती इस्तिती में भी काफी सुदार लाएगा आपका पार्वार जीवन कोसाल और आनंद मरहेगा आप अच्चे स्वास्ता का आनंद ले सकते हैं सामान रूप से लोगों के साथ आपके सम्मध बहतर होंगे और आपकी लोग प्रिता बढ़ेगी यह अवदी निवेश प्रियासों के लिए परिपक्व है जो आपके केरियर को बहतर होने की ओर ले जा सकती है साथे साथ दोस्तों आपको बताएं आज का दिन आपके लिए सुकत पड़ाम लेकर आएगा किसे महतबूर ब्यक्ति से मुलाकात हो सकती है दूसरों से आगन लेकरने की इच्चा आपकी तीज होगी प्यार में आपका मन चंचर हो रहा है लेकिन जीवन के कुछ बड़े फैसले आपको आज लेने पड़ सकते हैं जीवन साथे के साथ आपकी मामूली सिकान सुनी हो सकती है साथे आपको बताएं आज ओलन खरेदारी पर आप धन कर्च कर सकते हैं आपको खिसे बिदेशी बैपर्क उत्मय से बड़ा मुनापा होने की भी संभाव न दिख रही है बिजनिस में आपके द्वारा किये गए प्यास आपके लिए रंग ला सकते हैं नौकरी बदलने के बारे में आप योजना बना रहे हैं तो समय अनुकूल है नौकरी पेसा लोग फानेंस से जुड़े मामलों को साबधानी से करें तो आपके लिए अच्चा रहेगा साथी साथ दोस्तो आदिक इस्ति अच्ची रहेगी नए इनकम के सोर्स मिलेंगे जिनसे आपकी आए बढ़ेगी गर में कोई धार्मित या मांगलिक कारकरम होनी के संभाव ना है रिष्टेदार पस सजय संबंदियों के बीच आपका मान संभाण बढ़ने के आसार है आपका जीवन साथी आपके प्रिज्टी अत्यनत अनुकूलवाद प्रेम प्रदर्शित करेगा प्रेम प्रसंगों में मदद्धा बरकरा रहेगी अच्छी सेयत का आप जमकर मया लूटने वाले हैं आपका मन प्रिफूलित रहेगा और अध्यात्मता की ब्रद्धी भी संभाव है नौकरी में प्रिमोशन या कोई बड़ी उप्रद्धी आपको हासिर हो सकती है चात्रों को सिच्चा में सफलता मिलेंगी आपको बुरंद्धी अपर पहुँचना लवग तै लग रहा है अगर आपका कारे किसी बिदेशी सिरूतों से जुड़ा है तो आपको लवग थोड़ी हानी हो सकती है साथी तर दोस्तों आपको बताएं इस वाद की प्रिवल संभावना है कि आपके आसपास के लोग आपके रिस्ते में मद्वित पैदा करने की कोसित करेंगे कदाचित आप अपने साथी में ही नुक से निकालने लेगें आप साथता रहें इससे आपके रिस्ते में दरार पड़ सकती है आपको अपने से बरिस इस्ते पर कार रख प्यक्तियों के बिरोध का समना करना पड़ सकता है जो आपके पितिष्टा को चती पहुँचा सकते हैं ऐसे लोगों के संगस से आप दूर रहें कार सफलता में आने वाले अर्चनों से आप कुछ समय के लिए निरास हो सकते हैं साथी साथ आपको बताएं पिछले कुछ समय से काफी नकारा तों भावना आपके मने में घर कर रहें गएंगे जो आज इस्पस्ट रूप से बाहर आ जाएंगे आपका द्रेस्ट भी कोण अधिक समय से हो जाएगा तता आप सहज कुपित नाराज हो जाएंगे दोस्तो अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की आपका प्रेम चीमन कैसा रहेगा आज की चानते हैं तो दोस्तो आज दोस्तों के साथ के गूमने वाप परवार के साथ चनाव को मुक्त करना है वाप मन को कुछी का बातावरण मिलेगा और परवार के लोग ही कुछ रहेंगे साथी साथ आपको बता दें कि परवार में कुछ बेवचारिक मतविद भी रहेंगे इसलिए अपने बेस्ट समय में से कुछ समय आप अपने परवार के साथ भी बितीत करें तो दोस्तो परवार का बातवर्ण आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में एक दूसरे का साथ बनाये रखें साथे साथ पती पत्री बे भावनातों पर विश्वास पूर दिस्ता रहेगा पर घर परवार बे भी वाता वड़क कुस्नमा रहेगा लेकिन दापपनत जीवन में आज कई न कई किसी बात को लेकर तोरा बहुत मनमटाव वा कानसुनी हो सकती है लेकिन आप चिंता ना करें समय के साथ सब सही रहेगा दोस्तो अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की आपका स्वास्त कैसा रहेगा आज की चांते हैं तो दोस्तो आज आपके स्वास्त में कुछ हद तक सुदार देखने को मिलेगा यदि आप किसी बीमारी से गरस्त हैं तो दोस्तों आपको इस बीमारी से थोड़ा आरह मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आएगा जिससे आपकी परेशानियां कुछ हद तक खत्म हो सकती हैं तो दोस्तों, आप अपने स्वास्तों को और भी अधिकछा रखने के लिए, आप अपने खान पान का ध्यान रखें और रोजाने यूग कर ब्रैयाम करते रहें। नवस्कार दोस्तों, रादे रादे। दोस्तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सस्कार नहीं किया आई तो कर लें और साथी साथ बेल आइकन ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिल सकें